हे गाइस, आप सब लोग का स्वागत है हमारे channel exam cracker with AV में। आज जो हम बात करने वाले accounting and finance for bankers chapter number five that is foreign exchange arithmetic. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर हो जाएगा क्योंकि इसमें से एक क्वेश्चन आपका पक्का है जो कि होता है स्पॉट रेट फॉरवर्ड रेट से रिलेटेड। बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। लेकिन उससे पहले हम लोग थोड़ा सा बेसिक्स पे जाएंगे कि फॉरेन एक्सचेंज होता क्या है। फॉरेन एक्सचेंज नथिंग बट जैसे आप लोग कोई भी फॉरेन ट्रेड कर रहे हैं, कोई भी सामान आ, आप लेना देना कर रहे हैं तो उसमें पैसा का लेना देना भी होगा, पैसा का लेना देना भी होगा। जैसे कि आप लोग अमेरिका से ले रहे हो तो आपको क्या है डॉलर में लेना देना करना पड़ेगा, और अगर आप लोग यूरोप से ले रहे हो तो आपको यूरो में करना होगा। ठीक है, इंडियन करेंसी को यूरो में एक्सचेंज करना पड़ता है। तो ये जो एक्सचेंज रेट्स हैं, ऐसा नहीं है कि मतलब तुरंत हो जाएगा, एक्सचेंज रेट्स फॉलो होते हैं इसके ऊपर। जैसे मान के चलिए आप लोग कोई भी बैंक गए, डॉलर्स मांगे, तुरंत नहीं मिलता, वो फॉरवर्ड रेट के थ्रू आपको थोड़े दिन बाद, थोड़े महीने बाद आपको वापस मिलता है। तो ये जो है आपका, इसके बारे में हम लोग पूरा पढ़ने वाले हैं। तो एक्सचेंज रेट्स रेट्स के ऊपर तो एक बेसिक से एक चीज़ बता दूं मैं आप लोग को कि यहाँ पे हम लोग अगर मान के चलिए आप लोग कोई भी कंट्री है, आप लोग इंडिया हो, इंडिया के इंडिया अगर यूरो में अगर रेमिट करना चाहता है तो डायरेक्ट यूरो से नहीं कर सकता डील, यूरो से डायरेक्ट डील नहीं कर सकता, बीच में आपको डॉलर से डील करना पड़ेगा। इंडियन रुपी जो है वो डॉलर से डील करेगा, डॉलर जो है ये आपका यूरो से डील करेगा, फिर उसके बाद जो है यूरो और इंडिया इंडियन करेंसी का बीच का रिलेशन बनता है, डायरेक्ट यूरो का अभी नहीं बनता है, है ना। जैसे कि आप लोग के सामने सबसे पहले एक मैं एक और चीज़ बताने वाला था आपको, भूल गया बीच में। एक होता है डायरेक्ट कोट, एक होता है इनडायरेक्ट कोट। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं स्क्रीन में, एक होता है डायरेक्ट कोट, एक होता है इनडायरेक्ट कोट। डायरेक्ट कोट में क्या होता है, इंडियन करेंसी को आप लोग होम करेंसी मान के चलो, उसका वन यूनिट और फॉरेन करेंसी का जो है उसका आप लोग का इक्वल टू कितना होगा ये देखते हैं। ठीक है, home currency price of one unit of the foreign currency, foreign currency का वन यूनिट लेंगे और होम करेंसी में उसकी वैल्यू कितनी होगी, इसको बोलते हैं डायरेक्ट कोट। जैसे यहाँ पे देख सकते हो आप लोग, यहाँ पे लिखा है one dollar equal to sixty rupees. ठीक है, one dollar equal to sixty rupees. तो फॉरेन करेंसी का यूनिट कितना हो गया, वन। एक यूनिट ऑफ फॉरेन करेंसी में आपका इंडियन रुपी कितना है, सिक्सटी रुपीज़। इसको बोलते हैं डायरेक्ट कोट। वही अगर इनडायरेक्ट कोट की बात किया जाए तो होम करेंसी का एक यूनिट लेते हैं, जैसे कि वन रुपी के सामने कितना डॉलर हो रहा है, ये हो रहा है आपका point point zero one six seven dollar. तो ये जो है two thousand nineteen ninety three second August के बाद से इनडायरेक्ट कोट पूरी तरह बंद कर दिया गया। उसमें बहुत ही कन्फ्यूजन होता था, one rupee equal to zero point zero one six seven जो है बहुत ही ज़्यादा कन्फ्यूजन कर रहा था, इसलिए प्योरली आपका डायरेक्ट कोट पे आ गए, जो कि one dollar equal to how many rupees. अभी आप लोग कहीं भी देखेंगे तो वन डॉलर का रुपीज़ से आपका कंपेयर होता है, ना कि वन रुपी का डॉलर से कंपेयर होता है। ठीक है, उसमें बहुत कन्फ्यूजन होता था इनडायरेक्ट में, इसलिए two nineteen ninety three second August के बाद से पूरा का पूरा आप लोग का डायरेक्ट कोट स्टार्ट हो गया, जो कि वन डॉलर का वैल्यू इंडियन रुपी में कितना है, इसको बोलते हैं डायरेक्ट कोट। ठीक है, अगला आ जाते हैं हम लोग। अगला है ये आपका जो बे, बेसिक एक्सचेंज जो है उसका, उसके कुछ कुछ टाइप्स हैं। एक होता है क्रॉस रेट, जिसमें लगता है चेन रूल, चेन रूल लगता है। ये चेन रूल क्या है? ये if a person wants to remit euro from India and as a banker for argument sake rupees euro is not normally quoted, therefore what we have to do is first buy dollars against rupees and the same dollars will be disposed of overseas to acquire euros. समझ में आया? आप डायरेक्ट यूरोस नहीं कर सकते, इसलिए आप क्या करेंगे, पहले डॉलर्स को नेगोशिएट करेंगे, फिर डॉलर्स जो है यूरोस के साथ नेगोशिएट करके फाइनली आपको हाथ में आएगा। ठीक है, यहाँ पे देखेंगे क्वेश्चन में दिया हुआ है कि in the Mumbai market one U S dollar equal to sixty point eight four five zero and slash four five five four five. ये स्लैश क्या है? ये होता है एक स्टार्टिंग वाला जो होता है वो होता है आपका बिड रेट, और ये सेकंड वाला जो होता है वो होता है ऑफर रेट। बिड रेट मतलब उतने की बोली चल रही है, लेकिन आपको जब ऑफर किया जाएगा तब आपको sixty point eight five four five का किया जाएगा, और अगर बिड की बात किया जाए तो sixty point eight four five zero, और ऑफ़र उसके राइट साइड में जो है वो ऑफर रेट होता है। ठीक है, ये हो गई यूएस डॉलर का रिलेशन विथ रुपीज़। फिर आपका यूएस डॉलर का रिलेशन विथ यूरोस देखेंगे, और फिर दोनों को चेन रूल नॉर्मल एकदम अर्थमेटिक है। अगर आप लोग का यूएस डॉलर में दोनों दिया हुआ है तो आप लोग ये दोनों के बीच में रिलेशन निकाल सकते हो। ये दोनों के बीच में आप लोग रिलेशन निकालोगे तो one euro equal to eighty point two one आएगा। इसी को बोलते हैं हम लोग चेन रूल। ठीक है, आगे आप लोग देखेंगे चेन रूल का भी है आप लोग का, ये देखिए ये है चेन रूल। चेन रूल जो है क्रॉस रेट में जो हम लोग यूज़ कर रहे हैं फॉर्मूला, वो जो एक दूसरे के साथ चेन करके फाइनल रिलेशन निकाल रहे हैं उसी को चेन रूल बोलते हैं। एक आता है वैल्यू डेट, जिस जिस डेट पे आपका एक्सचेंज हो रहा है, मान के चलिए कोई भी डेट में पंद्रह अगस्त दो हज़ार तीन को हुआ तो उसको हम लोग वैल्यू डेट बोलते हैं। जिस भी डेट में आपका एक्सचेंज हो रहा है उस दिन आपको वैल्यू डेट बोलते हैं। ठीक है, अब एक दो दो कॉन्सेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रीमियम और डिस्काउंट। प्रीमियम ये होता है कि अगर आ, कोई भी करेंसी है, कोई भी करेंसी है ना, उसका तीन महीने के बाद उसका वैल्यू बढ़ रहा है, उसके तीन महीने के बाद उसका वैल्यू बढ़ रहा है तो उसको हम लोग बोलेंगे प्रीमियम। अगर डिस्काउंट की बात करा जाए तो कोई भी करेंसी है उसका तीन महीने बाद उसका वैल्यू कम हो रहा है, उसको बोलेंगे डिस्काउंट। क्लियर है ना, कुछ सोचो ही मत। अगर ज़्यादा हो रहा है तो उसको प्रीमियम बोलेंगे, कम हो रहा है तो उसको बोलेंगे डिस्काउंट। ठीक है, जैसे कि इस क्वेश्चन में देखते हैं, एग्जाम जब भी आपका ऐसा लिखा लिखा रहता है स्पॉट, एक होता है स्पॉट रेट, एक होता है फॉरवर्ड रेट। स्पॉट रेट जो कि आज एट प्रेजेंट है, इस स्पॉट में आपका जो रेट चल रहा है एक्सचेंज रेट, उसको बोलते हैं spot rate. After some month, एक महीना, दो महीना, तीन महीना, चार महीना, जो भी है, अगर उसके बाद आपका एक फिक्स रेट आपका सोचा जाता है स्पॉट रेट से अलग, उसको बोलते हैं फॉरवर्ड रेट। तो ये फॉरवर्ड रेट निकालने के लिए जो कोट हो, जो फॉर्मूला यूज़ होता है, जो मेथड यूज़ होता है, वही हम लोग देखने वाले हैं आगे। ठीक है, तो ये देखिए स्पॉट यूरो One euro equal to U S dollar one one point three one eight zero slash ninety. ये है आपका बिड रेट और ये है आपका ऑफर रेट, है ना, समझ गए ना आप लोग। ये दो वैल्यू क्यों देता है, एक है बिड रेट एक है ऑफर रेट, ठीक है। इसके बाद बोल रहा है वन मंथ फॉरवर्ड में थर्टी फाइव थर्टी टू लिखा है, सेकंड मंथ फॉरवर्ड में सेवेंटी टू सेवेंटी लिखा है, थर्ड मंथ फॉरवर्ड में one hundred ten one hundred seven लिखा है। थर्टी फाइव से थर्टी टू बोलने से ये कम हो रहा है, तो ये पूरा केस डिस्काउंट का है। सेवेंटी टू सेवेंटी ये भी कम हो रहा है, तो ये सारा जो है केस डिस्काउंट का चल रहा है। तो डिस्काउंट पे हम लोग क्या करते हैं कि आपको फॉरवर्ड रेट निकालना है। स्पॉट, स्पॉट का वैल्यू दिया है, स्पॉट का वैल्यू कितना दिया है आपको, one point three one eight zero, one point three one eight zero. अब आपको मान के चलिए तीन महीने के बाद फॉरवर्ड रेट निकालना है, तो ये डिस्काउंट का चल रहा है, और डिस्काउंट मतलब क्या होता है, माइनस करना है। माइनस क्या कर लोगे आप लोग, minus zero one one zero. इसको जैसे ही आप माइनस करेंगे जीरो आएगा, सेवन आएगा, जीरो आएगा, थ्री आएगा, one, one point three zero three seven seven आपका क्या हो जाएगा, after three month offer rate हो जाएगा। कितना, one point three zero seven seven. आपको अभी कितना है spot rate, one point three one eight zero, ये कम हो क्या हो जाएगा one point three zero seven seven. आप लोग देख सकते हैं, इसको हम लोग माइनस किए सिंपली। और फिर अगर ऑफर रेट चाहिए तो one point three one eight zero nine zero offer rate ना, ऑफर रेट नाइन जीरो चल रहा है, minus zero point one zero seven जो कि ये दिया है। तो इसको आप लोग जैसे ही सॉल्व करेंगे तो आपका ऑफर रेट आ जाएगा, ठीक है। सिंपल सा फॉर्मूला है ना। स्पॉट रेट से आप लोग को फॉरवर्ड रेट निकालना है तो सिंपल हो जाता है एकदम। अगर डिस्काउंट का चल रहा है तो आपको माइनस करना है, प्रीमियम का चल रहा होगा, जैसे मान के चलिए यही अगर क्वेश्चन में one month forward two month forward का क्वेश्चन ये दिया रहता, थर्टी टू थर्टी फाइव दिया रहता, सेवेंटी से सेवेंटी टू दिया रहता, वन हंड्रेड सेवन से वन हंड्रेड टेन दिया होता, तो ये किस चीज़ का केस हो जाता, प्रीमियम का हो जाता। तो आप जो भी चीज़ करते प्लस करते, one point three one eight zero plus करते आप, आ, दो सा, दो महीने के लिए करते तो plus point zero zero seven zero करते, है ना। सिंपल सा फंड है, प्रीमियम में प्लस करोगे, डिस्काउंट में माइनस करोगे। यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे माइनस हो रहा है क्योंकि ये डिस्काउंट का केस चल रहा है। फॉरवर्ड पॉइंट क्या होता है, फॉरवर्ड पॉइंट ये होता है आपका स्पॉट रेट, स्पॉट का कोई वैल्यू चल रहा होगा ऑफर का या बिड का, उसमें आप कितना प्लस करोगे कि आपका फॉरवर्ड रेट निकले, फॉरवर्ड वैल्यू निकले ऑफर ही बिड का, वो जो वैल्यू है उसी को बोलते हैं फॉरवर्ड पॉइंट। स्पॉट वैल्यू पे कितना वैल्यू प्लस करोगे कि आपका फॉरवर्ड वैल्यू निकलेगा, उसको बोलते हैं हम लोग फॉरवर्ड पॉइंट। जैसे कि one euro equal to one point three one eight zero dollars है, और फिर तीन महीने बाद one point three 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 zero हो जाएगा, तो ये बीच का डिफरेंस जो होता है वो होता है फॉरवर्ड पॉइंट्स। मतलब इसमें इसको प्लस करोगे तो आपका निकल जाएगा फॉरवर्ड, फॉरवर्ड वैल्यू। सिंपल है, forward points plus spot value equal to forward value है, क्लियर। अगला है फॉरवर्ड, एक फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है, ये फॉर्मूला आप लोग कहीं पे अच्छे से नोट कर लो।
ठीक है, फॉरवर्ड पॉइंट अभी हम लोग पढ़े हैं ना, forward point, forward point equal to, forward point equal to spot rate into interest, interest rate differential divided by forward period by hundred into number of days in the year. देखिए सिंपल सा फंडा है, forward period number of days दिया रहता है, इसलिए उसको डिवाइड करते हैं हम लोग नंबर ऑफ ईयर से, ताकि आपका फुल ईयर का रेशियो निकल जाए। ये क्लियर है। डेज में दिया है फॉरवर्ड पीरियड, पीरियड तो उसको ईयर में कन्वर्ट करने के लिए number of days in the year का आप डिवाइड कर दोगे तो आपको क्या निकल जाएगा, ईयर में निकल जाएगा टाइम। और स्पॉट रेट को आपको करना पड़ेगा इनटू इंटरेस्ट डिफरेंशियल से, और इंटरेस्ट डिफरेंशियल जो है परसेंट में होता है तो डिवाइडेड बाई हंड्रेड करना पड़ता है। सिंपल है, ये सारे चीज़ को फॉर्म इंटू करोगे तो आपका क्या नहीं मिल जाएगा, आपको फॉरवर्ड पॉइंट मिल जाएगा। अभी कुछ भी हो सकता है, हो सकता है फॉरवर्ड पॉइंट दे दे, स्पॉट रेट दे दे, फॉरवर्ड पीरियड दे दे, नंबर ऑफ डेज दे दे, आपको इंटरेस्ट रेट डिफरेंशियल निकालना हो वो भी निकाल सकते हो, है ना। मैं सिंपल मैथमेटिक्स है, है ना। मैं क्या बोल रहा हूँ, मान के चलिए इंटरेस्ट रेट डिफरेंशियल अननोन है और फॉरवर्ड पॉइंट दिया हुआ है आपको, फॉरवर्ड पॉइंट दिया हुआ है, तो ये सारे कुछ दिए हैं तो आप लोग इंटरेस्ट रेट डिफरेंशियल निकाल सकते हो। सिंपल सा ये फॉर्मूला को कहीं पे नोट कर लीजिएगा, spot rate into interest rate differential into forward period by hundred into number of days in year equal to forward points. And next concept है प्रीमियम एंड डिस्काउंट। आप लोग को पता है अगर कोई भी चीज़ का प्रीमियम वैल्यू बढ़ रहा है बाद में तो उसको प्रीमियम, कम हो रहा है तो उसको डिस्काउंट बोलते हैं। उसके बाद सिंपल है, ये, ये आखिरी में भी वही चीज़ दिया है कि फॉरवर्ड रेट्स कैसे निकालते हैं। अगर आपका जो है यहाँ पे क्या हो रहा है, पंद्रह से अठारह हो रहा है, तीस से फिफ्टीन से एटीन हो रहा है, थर्टी से थर्टी सेवन हो रहा है, फोर्टी वन से फोर्टी नाइन हो रहा है, तो ये कौन सा केस है, प्रीमियम का केस है। तो आपको अगर बोलता है थ्री मंथ्स के बाद आपको ये वन यूरो का वैल्यू निकालना है तो आप क्या करोगे, क्या ऑफर रेट बोल रहा है, चलो ऑफर रेट बोल रहा है, तो ऑफर रेट स्पॉट में क्या दिया हुआ है, वन ये nine zero, one, one point three one nine zero offer rate है। अब उसको आपको बोल रहा है थ्री मंथ के बाद ऑफर रेट कितना होगा, तो कुछ नहीं करना है, point zero zero four nine को आपको प्लस कर देना है तो आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन को भी पूछ सकता है, तीन महीने बाद आपका ऑफर रेट पूछेगा तो उसको प्लस करना है क्योंकि प्रीमियम का चल रहा है। वही अगर आप इसके बाद का केस देखते हैं हम लोग, इसके बाद का केस में देखोगे ये ट्वेंटी फोर से नाइनटीन, ट्वेंटी सिक्स से ट्वेंटी, थर्टी थ्री से ट्वेंटी फाइव, क्या हो रहा है, डिस्काउंट हो रहा है। अगर दो महीने बाद बोलता है तो वन, दो महीने बाद का आपको बिड रेट मांग रहा है तो one point three one eight zero लो और उसमें से दो महीने के बाद का bid rate minus, minus point zero zero two six कर दो तो आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर है, यही फंडा है और ज़्यादा कुछ दिया नहीं है इसमें, है ना, और कुछ क-, जानना नहीं है, बस एक, एक फॉर्मूला आप लोग इसे फॉरवर्ड रेट कैसे निकालते हैं वो जान लो और ये फॉर्मूला एक नोट कर लो आप लोग, आपका आराम से ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। Divide is equal to forward points, forward points equal to spot rate into inter, interest rate differential into forward period by hundred into number of days in the year. ये आपका फॉरवर्ड पॉइंट का फॉर्मूला है, इसको नोट कर लीजिए। यहाँ पे आपका कंप्लीट होता है चैप्टर नंबर फाइव ये, और आपका मॉड्यूल ए भी यहाँ से कंप्लीट हो जाता है। मॉड्यूल बी इसके बाद स्टार्ट करने का है, that is principle and book keeping and accountancy. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।